नमस्कार दोस्तों, मैं बलबीर चौधरी एसआरटीसी प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, सभी लोग जल्दी से जल्दी लाइव हो जाइए, ठीक है। अपन क्लास स्टार्ट कर रहे थे दोस्तों, हमने जो आपका आ, अभी हमने आपके जो चीज़ें आपके देखी थी तो उसमें आपके gas welding का आपका टॉपिक चल रहा था, ठीक है। अब gas welding में हमने देख लिया था दोस्तों कि सिलेंडर किसका बना हुआ है, आपके हॉज पाइप किसके बने हुए हैं, पहले किस वाल्व को खोलना है, किसको आपका बंद करना है, आपके वेल्डिंग टॉर्च किसकी बनी हुई होती है, ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैसें आपके कहाँ जाकर मिक्स होती हैं। तो ये चीज़ें हमने सब देख ली थी दोस्तों आपके प्रीवियस क्लास में। और जो विद्यार्थी आज पहली बार क्लास देख रहे हैं वो आपके थोड़ा सा आपके बैक हमारी जो वीडियो है वेल्डिंग की जो पूरी आपके शुरू से एंड तक लगभग आठ सात आपके वीडियो जो हैं वो पड़ी हुई हैं, तो पहले आप उनको देख सकते हो, है ना। तो देखिए दोस्तों, आज हम बात कर रहे थे कि हमने जैसे ही आपके गैसों को आपका मिक्स किया, देखिए दोस्तों यहाँ से हमने आपका ऑक्सीजन का आपका एक सिलेंडर था हमारे पास में, और एक था दोस्तों हमारे पास में किसका आपका एसिटिलीन का आपका सिलेंडर था, है ना। कल हमने पूरी क्लास में इन चीज़ों के बारे में चर्चा की थी, कौन सा कलर होता है, कौन सा रंग होता है, कितना आ, दूसरा हमने कितना मटेरियल कितने दाब ताप पर इन पर गैस को हम भर सकते हैं, है ना। इसी प्रकार से हमारे पास में दूसरा था दोस्तों आपका एसिटिलीन का सिलेंडर था, और इस पर भी आपके दोस्तों क्या लगे हुए होते हैं आपके यहाँ इस प्रकार से आपके क्या लगी हुई होती है दोस्तों आपकी बाल्व लगे हुए होते हैं। और इनसे दोस्तों हम क्या करते हैं, आपका हॉज पाइप आपका बाहर निकाला जाता है। भाई इस प्रकार से एक हॉज पाइप हमने आपका ये ले लिया और इसको कनेक्ट कर दिया हमने वेल्डिंग टॉर्च के साथ। एक हॉज पाइप हमने यहाँ से लिया और इन दोनों को आपका दोस्तों इस प्रकार से हमने आपका क्या कर दिया, कनेक्ट कर दिया। अब देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, वेल्डिंग टॉर्च से आपने मिक्स किया तो आपने देखा होगा भाई यहाँ पर आपके दो बाल्ब भी लगे हुए होते हैं, एक आपके एसिटिलीन का और एक आपके ऑक्सीजन का, दो बाल्ब अपने पास में आपके लगे हुए हैं, ठीक है। अब इन बाल्ब को जितना खोलोगे, अगर आपने देखिए या तो कंडीशन ये हो सकती है कि आप ऑक्सीजन और एसिटिलीन दोनों को आपके बराबर खोल रहे हो, है ना, या फिर स्थिति क्या हो सकती है कि आपका एसिटिलीन का ज्यादा हो जाएगा या फिर आपका ऑक्सीजन का कम हो जाएगा, तो आपके इस flame में तो अंतर आएगा दोस्तों। ये जो आपके ज्वाला आपका निर्माण होगा, इस ज्वाला में आपका अंतर आएगा, क्योंकि कोई सी भी गैस अगर आपके कम ज्यादा होगी तो ज्वाला पे तो प्रभाव पड़ेगा। तो यहाँ से आज हम दोस्तों oxy acetylene gas welding flames के बारे में आपके जानकारी लेंगे, ठीक है। तो आपके किस प्रकार से आपकी इसकी flame आपके होती है, कौन कौन सी flame होती है, कितना टेम्परेचर होता है, किस flame का आपका कहाँ यूज किया जाता है, तो आज हम इन flame के बारे में बात करेंगे। देखिए दोस्तों आपका अगला पॉइंट हम देखते हैं, इसमें देखिए हम बात कर रहे हैं दोस्तों आपके ऑक्सी एसिटिलीन, ठीक है। आज हम बात करेंगे दोस्तों ऑक्सी एसिटिलीन flame मतलब ज्वाला, oxy acetylene ज्वाला। तो देखिए दोस्तों कितनी ज्वाला आपके इसमें बन सकती है। इन ज्वाला की अगर हम बात करें तो कौन कौन सी आपके flame इसमें आपके निर्धारण आपका किया जा सकता है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों एक बार हमारे पास में दोस्तों दो गैसें हैं। पहले तो आप ये देखिए दोस्तों, एक तो ऑक्सीजन हो गई और एक हमारे पास में क्या हो गई दोस्तों, एसिटिलीन हो गई। तो एक बार तो आपने दोनों को बराबर कर दिया कि भाई आपके ऑक्सीजन और एसिटिलीन दोनों गैसें हमने बराबर ली। बराबर का मतलब अगर एक लीटर ऑक्सीजन खोली है तो एक लीटर, एक उदाहरण के तौर पर एक लीटर अगर ऑक्सीजन है तो एक लीटर ही हमने क्या लिया आपकी एसिटिलीन ली और दोनों को मिक्स करके आपके ज्वाला बना दी। तो आपके जो ज्वाला बनेगी वो कौन सी होगी। एक क्या हुआ दोस्तों, आपने यहां पर ऑक्सीजन को आपका कम कर दिया, ठीक है, और आपके एसिटिलीन को दोस्तों हमने क्या कर दिया आपका ज्यादा कर दिया। तो एक आपका ये कंडीशन हो सकती है आपके पास में, भाई एक बार अपन ऑक्सीजन को ज्यादा कर सकते हैं, एक बार एसिटिलीन को ज्यादा कर सकते हैं, या फिर हम दोनों को बराबर कर सकते हैं। केवल यही कंडीशन तो आपके बनने वाली है। तो देखिए यहाँ से अगर हम बात करें आपके अगले पॉइंट की तरफ, तो दोस्तों क्या होगा, एक कंडीशन हमारे पास में आपके अब क्या हुआ, यहाँ एसिटिलीन को ज्यादा कर दिया, यहाँ आप ऑक्सीजन को ज्यादा कर दो, तो आपके तीन ही कंडीशन तो बनेंगी। बताओ चौथी तो कोई कंडीशन आपके बनने वाली है नहीं, है ना भाई। तीन कंडीशन हो सकती है। हमारे पास में दो गैस हैं, दो गैसों को मिलाने के लिए आप तीन तरीके से मिला सकते हो, या तो दोनों को बराबर, या फिर एक बार ऑक्सीजन को ज्यादा, या फिर आपके एक बार एसिटिलीन को ज्यादा। इस प्रकार से आप इसको मिक्स कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन आपका क्या बनेगा। अब बात आई दोस्तों अगर दोनों चीजें आपके बराबर हैं तो वो तो न्यूट्रल हुआ भाई, दोनों चीजें अगर हमारी बराबर हैं तो वो तो उदासीन रहेगा ना, उसमें कम ज्यादा कुछ है ही नहीं। तो इसको हम बोल देते हैं दोस्तों आपका क्या, उदासीन ज्वाला। इसको क्या कह दिया जाता है दोस्तों आपका उदासीन आपके ज्वाला बोल दिया जाता है, और इसी को अपन न्यूट्रल flame भी बोल देते हैं। इसी को क्या कह दिया जाता है दोस्तों आपका न्यूट्रल flame, ठीक है। ये हमारे पास में उदासीन ज्वाला बनी। अब देखिए दोस्तों यहां पर आपने क्या किया, एसिटिलीन को क्या कर दिया आपका ज्यादा कर दिया। भाई यहां पर आपने क्या किया है, एसिटिलीन को ज्यादा कर दिया। अब एसिटिलीन को ज्यादा किया है तो कार्बन गैस आपके ज्यादा निकलेगी या नहीं निकलेगी इसमें से, है ना। जब कार्बन गैस ज्यादा निकल रही है, क्योंकि इसमें कार्बन प्लस हाइड्रोजन है, तो कार्बन इसमें ज्यादा निकलेगा, ठीक है। तो इसीलिए अपन क्या करते हैं दोस्तों, इसका आपने नाम रख दिया आपका कार्बोराइजिंग। इसका क्या नाम रख दिया दोस्तों हमने आपका कार्बोराइजिंग आपके flame इसका नाम रख दिया, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर हमने एसिटिलीन को ज्यादा किया है तो इसमें कार्बन प्लस हाइड्रोजन है, तो उसी के आधार पर इसका भी नाम हमने क्या रख दिया दोस्तों आपका कार्बोराइजिंग आपका flame रख दिया। अब दोस्तों यहाँ पर आपके ऑक्सीजन को ज्यादा किया गया है, ठीक है। अब यहाँ जब ऑक्सीजन को ज्यादा किया है तो ऑक्सीडाइजिंग हो जाएगी, नहीं भाई ऑक्सीजन जो ज्यादा है उसी हिसाब से हमने नाम रख दिए। तो यहाँ पर दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, इस flame को हम बोल देंगे आपके कौन सी, ऑक्सीडाइजिंग।
यहाँ पर जो flame बनी दोस्तों, इसको हमने क्या नाम दे दिया मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इसको नाम दे दिया हमने आपके ऑक्सीडाइजिंग आपका flame नाम दे दिया। तो देखिए दोस्तों आपके तीनों flame आपके तैयार हो गई, तीन प्रकार की ज्वाला थी और तीनों प्रकार की ज्वाला हमने आपके निर्माण कर दी। हाँ देखिए, और यहाँ पर हमने दोनों बराबर की तो दोनों न्यूट्रल हो गई, तो इसको न्यूट्रल flame बोल दिया जाता है। यहाँ पर आपका कार्बन की मात्रा ज़्यादा होती है तो इसको अपन कार्बोराइजिंग बोल देते हैं। यहाँ पर आपके ऑक्सीजन की ज़्यादा होती है तो इसको आपका ऑक्सीडाइजिंग आपका कह दिया जाता है। तो तीन प्रकार की आपके flame. अब कितना ज़्यादा हो सकता है, इनके अनुपात भी आपसे पूछ लिए जाते हैं, नहीं तो देखिए दोस्तों इसमें आपके अनुपात भी आपका पूछ लिया जाता है। तो देखिए अनुपात कैसे कैसे हो सकता है अपने पास में। देखिए यहाँ पर दोस्तों आपका क्या होगा, यहाँ तो दोनों बराबर हैं, अगर एक ये लिया है तो एक ये लिया है, अर्थात इन दोनों का जो अनुपात है दोस्तों वो आपका कितना होगा, एक अनुपात एक, जिसमें आपके न्यूट्रल flame होती है। उदासीन ज्वाला में दोनों गैसों का अनुपात एक अनुपात एक, इसका मतलब पाँच के जी वो है तो पाँच के जी वो है, दो के जी है तो वो भी दो के जी है, ये वाली स्थिति आपके हो जाती है। यहाँ पर दोस्तों हम क्या करते हैं, यहाँ पर आपके क्या करेंगे, इसको आपका ज्यादा कर दिया जाता है, मतलब इसको अपन एक ले लेते हैं ना, तो ये आपके ज्यादा होगा और ये कितना होगा दोस्तों, इसको 0.9 कर दिया जाता है। कितना कर दिया जाता है आपका, 0.9। अगर ये आपके 100 ग्राम है, सॉरी ये अगर आपका कितना है एक केजी है, तो ये आपका 900 ग्राम ली जाएगी। इसमें आपका ये अंतर होता है, मतलब कार्बोराइजिंग में हमने ऑक्सीजन को कम कर दिया, एक इसको रखा, ठीक है। यहाँ क्या करते हैं दोस्तों, ऑक्सीजन को आपका ज्यादा कर दिया जाता है। यहाँ पर ऑक्सीजन का अनुपात आपका 1.5 है, तो यहाँ पर आपका कितना होगा दोस्तों, आपका इसमें आपका इसको एक ले लिया जाता है। मतलब अगर यहाँ आपने एक लीटर लिए तो इसको आपका कितना लिया जाएगा, आपका डेढ़ लीटर आपका लिया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो हमारे पास में पहली बात तो हमने देखा कि भाई तीन flame बनी, दोनों को बराबर किया तो उदासीन ज्वाला, जिसमें आपका अनुपात एक अनुपात एक था। दूसरी हमारी थी दोस्तों कार्बोराइजिंग, जिसमें आपका क्या था 0.9 को इसके साथ में हमने आपका इसको कम कर दिया ऑक्सीजन को, और आपके किसको एसिटिलीन को आपका ज्यादा कर दिया, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। इधर अगर हम बात करें तो दोस्तों ऑक्सीडाइजिंग में आपका क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग में आपका क्या होगा दोस्तों, आपका ऑक्सीजन का मान ज्यादा होगा, 1.5 कर दिया और कार्बो ये इसका आपके एसिटिलीन का आपका एक कर दिया। तो ये अनुपात भी आपके एग्जाम में काफी बार पूछे गए हैं, तो दोस्तों इनको भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ अपन मूव करते हैं। अगला पॉइंट क्या बनेगा दोस्तों, अब हम बनाते हैं दोस्तों flame. ठीक है, अब हम क्या बनाते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यहां से हम flame बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए ये तो आपके वेल्डिंग टॉर्च की आपके टिप हो गई यहाँ पर, इसमें से आपके क्या निकलेगी, आपकी गैस जो है वो आपके बाहर निकलेंगी। तो देखिए दोस्तों यहाँ से जब ये बाहर निकलती हैं तो आप अगर देखोगे तो ये flame कुछ थोड़ी दूरी पर जाकर बनती है इस प्रकार से। ठीक है, ये इस प्रकार से कुछ दूरी पर, मतलब स्टार्टिंग से आपको देखने को नहीं मिलेगा कि ये स्टार्टिंग से निकल रही है, है ना, थोड़ी सी दूर जाके ये flame आपको दिखाई देती है। और इस बीच में दोस्तों क्या होता है, एक आपका इस प्रकार से आपको flame आपके दिखाई देगी इस प्रकार से, है ना। देखिए इस प्रकार से, मतलब इससे आगे, मतलब ये सफेद सफेद स्थान दिखता है। आपने देखा हो gas welding में जब करता है ना, वो आग हमें थोड़ी उस टिप से दूरी पर निकलती हुई दिखाई देती है, बीच में सफेद सफेद आपका दिखता है खाली जगह, जबकि वो खाली नहीं होती है ना, वो खाली जगह भी होती है। अब देखिए दोस्तों, ये तो था हमारे पास में क्या दोस्तों आपका, ये वेल्डिंग टॉर्च है हमारे पास में, वेल्डिंग टॉर्च, ठीक है। और वेल्डिंग टॉर्च आपके यहाँ से इन गैसों को आपका क्या कर रही है दोस्तों, बाहर निकाल रही है, और यहाँ पर लाइटर के द्वारा आग लगा दी तो ये आपके flame बन गई। अब अगली flame जो होती है दोस्तों वो कौन सी होती है आपकी, ये वाली जो flame होगी दोस्तों, जैसे कि हमारे पास में मान के चलो ये तो आपके क्या होगी दोस्तों, वेल्डिंग टॉर्च होगी, ठीक है। और दूसरा यहाँ से आपके आग निकलेगी नहीं, पहले आपके ऐसे निकलेगी, और दूसरा जो होगा दोस्तों फिर एक और इसमें शंकु बनता है आपका इस प्रकार से, एक शंकु आपका और बनता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों इस प्रकार से, और एक फिर आपका इसके ऊपर आपको दिखाई देगा इस प्रकार से, ये ऐसे दिखाई देता है दोस्तों आपको, ठीक है। दूसरी आपके ये हो गई। तो इस प्रकार से हमारे पास में दोस्तों दो flame हमने आपके निर्माण कर दी। इनमें आपको अंतर भी दिख रहा होगा, बनावट से ही पता चल रहा होगा आपको, ठीक है। तो देखिए दोस्तों इसमें अब नेक्स्ट flame हम बनाते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट flame की अगर मैं बात करूं आपसे तो नेक्स्ट flame क्या होगी दोस्तों, देखिए ये तो अपने पास में क्या हो गया मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जो आपके नोजल जो टिप है ना आपके वेल्डिंग टॉर्च की, वो होगी, ठीक है। यहाँ से एक आपका फेदर बनेगा आपका, इस प्रकार से ये फेदर बन गया इसमें, और यहाँ से दोस्तों आपके क्या होगी, ये flame बन जाएगी इस प्रकार से, ये आपके flame बन गई, ठीक है। तो हमारे पास में तीनों flame हमने तैयार की। देखिए ये आपके तीनों flame हमने क्या कर दी दोस्तों, आपके तैयार कर दी। अब देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इन flame से भी क्या क्या क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। देखिए इसमें आपके ये जो बन रहा है ना आपका व्हाइट व्हाइट मटेरियल, मतलब इस टिप से और आपके जो ये ज्वाला है इसके बीच में ये जो भाग आपका दे रखा है भाई, ये जो बीच में जो आपका भाग दे रखा है इसको ये एसिटिलीन गैस के कारण बनता है, तो इसमें आपको इसको एसिटिलीन फेदर कहा जाता है। इसके कारण ये आपके कुछ दूरी पे उसको क्या करती है, और सब में आपके अलग अलग है। देखिए दोस्तों ये एसिटिलीन फेदर आपका सब में अलग अलग है, इसमें बहुत छोटा है, इसमें आपका सबसे बड़ा है, इसमें और छोटा है। मतलब अगर एसिटिलीन फेदर जो है ये सफेद सफेद जितना ज्यादा होगा, जितनी लंबाई ज्यादा होगी, टेम्परेचर उतना ही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका कम हो जाएगा ज्वाला का। ये चीज आप ध्यान रखना। तो यहां पर अगर हम बात करें दोस्तों, देखिए तो यहां पर क्या होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये बना आपका एसिटिलीन फेदर, ठीक है दोस्तों, क्या बना आपका एसिटिलीन आपका फेदर बन गया हमारे पास में। और एसिटिलीन फेदर की जो लंबाई है यहां से पूछता है, तो दोस्तों इसमें तो आपकी कितनी होती है, 6 से 8 mm होती है। कितनी होती है दोस्तों आपका, 6 से 8 mm। इसकी लंबाई की बात कर रहा हूं दोस्तों मैं, ये है आपका 6 से 8 mm, ठीक है। ये फेदर इसमें आपका सबसे लंबा होता है, तो ये लगभग आपका दोस्तों इसमें जो इस फेदर की लंबाई है वो आपके 4 से 12 mm होती है। कितनी होती है दोस्तों आपके, 4 से 12 mm आपके एसिटिलीन फेदर, मतलब इस वाले की 4 से 12 mm।
ठीक है, क्योंकि कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेता है कि भाई आपके कार्बोराइजिंग जो flame है उसमें आपका एसिटिलीन फेदर की आपके लंबाई कितनी रखी जाती है। ऑक्सीडाइजिंग की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो इसमें आपका सबसे छोटा होता है और इसमें इसकी लंबाई जो होती है मेरे प्यारे विद्यार्थियों चार से छह एम एम होती है। कितनी होती है मेरे प्यारे विद्यार्थियों? आपके चार से छह एम एम होती है। अब देखिए दोस्तों यहां से अगर मैं बात करूं आपसे तो अगला क्वेश्चन क्या बनेगा आपका। देखिए दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन क्या बनेगा। मैंने आपको बताया जिसमें आपके फेदर की लंबाई आपके ज्यादा होगी उसका टेम्परेचर क्या होगा आपका, कम होगा। तो अब एक तो क्वेश्चन ये पूछ लेता है दोस्तों आपका सबसे अधिक टेम्परेचर किसमें होगा, तो आप समझ के देखिए यहाँ पर देखिए जिसकी लंबाई, भाई कहते हैं ना जो चमकता है, जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, जो बरसते हैं वो गरजते नहीं। मेरा कहने का मतलब है जो सबसे ज्यादा छोटी ज्वाला होगी ना, देखिए ये सबसे लंबी ज्वाला है या नहीं है आपके, ये सबसे लंबी होती है और सबसे ज्यादा चमकदार होती है, ठीक है, इसीलिए इसको रिड्यूसिंग flame के नाम से भी जाना जाता है। इसे आपका किस नाम से जाना जाता है दोस्तों, इसे आपके रिड्यूसिंग flame के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से आपका, रिड्यूसिंग flame के नाम से आपका जाना जाता है, ठीक है, क्योंकि यह सबसे अधिक चमकदार होती है। अगर आपसे पूछ लेना कि तीनों में आपके सबसे अधिक चमकदार कौन सी होती है, तो ये आपके दोस्तों क्या होगी, सबसे अधिक आपके चमकदार होती है, ठीक है, सबसे अधिक चमकदार होती है, ठीक। ये वाली ज्वाला जो होती है वो सबसे अधिक चमकदार होती है, इसीलिए इसे रिड्यूसिंग flame के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और कार्बन की मात्रा ज्यादा होगी तो कार्बोराइजिंग होगी। दूसरा आपका क्या होगा दोस्तों, तो सबसे अधिक चमकदार है ना तो सबसे कम टेम्परेचर होता है दोस्तों। अगर हम टेम्परेचर की बात करें तीनों flame की, तो देखिए यहां से अभी अपन क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ आपका टेम्परेचर जो होता है दोस्तों वो आपका तैंतीस सौ अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड होता है आपका, ठीक है। इसका टेम्परेचर किसका आपका, उदासीन ज्वाला का, ये सबसे कम होगा, इसका आपका सॉरी बत्तीस सौ साठ होता है। इसका कितना होता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, बत्तीस सौ साठ, ठीक है। और इसका क्या होगा दोस्तों, तीन हजार अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इस ज्वाला का जो टेम्परेचर है वो कितना होगा आपका, तीन हजार अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड आपका क्या होता है, टेम्परेचर होता है। और इसका तो आपका सबसे छोटा फेदर बन रहा है ना, और सबसे छोटा फेदर बन रहा है तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों टेम्परेचर सबसे अधिक होगा, है ना। तो यहाँ पर आपका सबसे अधिक तापमान होता है दोस्तों, इस ज्वाला का, इसका सबसे अधिक तापमान होता है। क्या होगा दोस्तों, सबसे अधिक टेम्परेचर होता है या फिर आपका तापमान होता है, इसका होता है दोस्तों आपका 3380 डिग्री सेंटीग्रेड तक। अब देखिए दोस्तों इसमें क्या है, ये तो हमने टेम्परेचर, अब देखिए आप कहोगे भाई gas welding में कितना आपका टेम्परेचर आपका रखा जाता है, तो देखिए दोस्तों gas welding में जो आपका टेम्परेचर रखा जाता है तो उसका आपका फर्क पड़ता है कि हमारे पास में तीन ज्वाला होती हैं, तो तीनों ज्वाला आपके अलग अलग होती हैं। अब तीनों ज्वाला अलग अलग हैं तो टेम्परेचर भी तीनों का अलग अलग है, है ना। पर लेकिन एक रेंज की अगर हम बात करें, आपसे अगर क्वेश्चन पूछ लेता है दोस्तों कि आपके gas welding में आपका टेम्परेचर कितना रखा जाता है, तो gas welding में टेम्परेचर जो है दोस्तों मैक्सिमम तो आपका 3380 लगभग 3400 डिग्री सेंटीग्रेड ताप तक रखा जाता है। लेकिन यहाँ भी कंडीशन है, देखिए एक शंकु तो ये बन रहा आपका, इसको आउटर कॉन बोल देते हैं, ठीक है, इसको आउटर कॉन बोल दिया जाता है, और इसको एक शंकु आपका यहाँ बनता है, इसको आपका इनर कॉन बोल दिया जाता है, ठीक है, इसको क्या बोल दिया जाता है दोस्तों आपका इनर कॉन आपका बोल दिया जाता है। तो अब बात आती है कि इसमें flame में सबसे अधिक तापमान आपका किस भाग पर रहता है, तो दोस्तों इसमें अगर मैं बात करूं ना तो इस भाग पर तो रहता है 3260 और यहाँ रहता है आपका 1250। तो दोनों जगह टेम्परेचर आप समझो कि भाई यहाँ सबसे ज्यादा टेम्परेचर होगा, लास्ट पॉइंट पर बिल्कुल नहीं होगा। आपका टेम्परेचर जो होता है यहाँ होता है, जो ये सफेद सफेद आपका भाग दे रखा होता है। तो हम यहाँ कह सकते हैं दोस्तों सबसे अधिक ये आंतरिक शंकु हो गया। ये क्वेश्चन एग्जाम में भी आया हुआ है इसी प्रकार से कि आपके flame में सबसे अधिक तापमान किस भाग पर रहता है, आंतरिक शंकु पर, बाह्य शंकु पर, नोजल टिप पर, इस प्रकार से, या उसके मध्य में रहता है। तो आपको ध्यान रखना है आपका सबसे अधिक जो टेम्परेचर होता है वो दोस्तों आपका कहाँ होता है, सबसे अधिक टेम्परेचर होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों आपका कहाँ सबसे अधिक टेम्परेचर होता है, इसमें सबसे अधिक तापमान, इसमें सबसे अधिक तापमान आंतरिक शंकु की बाह्य सतह पर होता है, आंतरिक शंकु की बाह्य सतह पर होता है, ठीक है दोस्तों, बाह्य सतह पर होता है। यहां तक क्लियर हुआ मेरे प्यारे विद्यार्थियों? आंतरिक शंकु की बाह्य सतह पर आपका क्या होता है, सबसे अधिक आपका क्या होगा दोस्तों, आपका टेम्परेचर होगा। ये चीज ध्यान रखना। ये वाला हिस्सा ना, ये इसकी बात कर रहा हूं मैं, यहां पर ये शंकु बनता है आपका इसी प्रकार से, तो इस शंकु का आपका टेम्परेचर क्या होगा यहाँ पर सबसे अधिक होगा, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, हमने टेम्परेचर से रिलेटेड आपके क्वेश्चन देख लिया कि भाई इसका इतना, इसका इतना, सबसे ज्यादा उसका, सबसे कम इसका, है ना। अब देखिए सबसे लंबी जो flame होती है वो कौन सी होती है, तो इसकी लंबाई सबसे अधिक होती है। सबसे अधिक लंबी अगर flame की अगर आपसे बात करें कि लंबाई किसकी होती है, तो सबसे अधिक लंबाई होती है दोस्तों कार्बोराइजिंग की। और इसकी दोस्तों आपके सबसे कम लंबाई होती है, सबसे कम लंबाई जो होगी दोस्तों वो किसकी होगी आपके ऑक्सीडाइजिंग की। अब ये तो आपके न्यूट्रल है, दोनों चीजें बराबर हैं, तो ना इसमें ज्यादा लंबी होगी और ना ज्यादा आपके छोटी होगी। अब आपसे पूछे कि तीनों flame में से आपका सबसे अधिक किस flame का आपका प्रयोग किया जाता है? भाई ये भी तो क्वेश्चन बन जाता है ना कि तीन है। अब देखिए इसमें ज़्यादा हो रही है, उसमें आपके कम हो रही है, तो इससे कुछ ना कुछ तो आपका डिफेक्ट होगा ही। तो आप समझ के देखो इनका तो सबसे अधिक करेंगे नहीं, जनरल कार्यों के लिए सबसे अधिक किसका करेंगे भाई, जो न्यूट्रल है, जिसमें सारी चीज़ें बराबर हैं, टेम्परेचर भी मेंटेन है, उसी का तो अपन करते हैं आपका, है ना। तो हम कह सकते हैं इसमें आपका सबसे अधिक सबसे अधिक उदासीन ज्वाला का प्रयोग किया जाता है, सबसे अधिक उदासीन ज्वाला का प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, सबसे अधिक हमने किसका प्रयोग किया आपका, उदासीन ज्वाला का हमने क्या किया आपका प्रयोग, तीनों में से आपका सबसे अधिक किया जाता है। हमने एसिटिलीन फेदर की लंबाई भी देख ली, तीनों में आपके क्या क्या लंबाई रखी जाती है, है ना दोस्तों। अब बात आती है इनमें जोन भी पूछ लिए जाते हैं। देखिए इसमें तो आपके दो जोन बन रहे हैं, देखो यहाँ पर एक तो आपका शंकु ये बना दोस्तों और दूसरा शंकु आपका ये बना। तो यहाँ पर अगर आपसे जोन की संख्या पूछ लेता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, तो इसमें जोन जो होते हैं वो कितने होते हैं दोस्तों आपके, इसमें जोन होते हैं दो। ठीक है, जोन का मतलब है क्षेत्र, तो एक क्षेत्र तो इनर कोन का और एक आपके आउटर कोन का। यहां पर दोस्तों उल्टा हो जाता है, एक तो ये बना, दूसरा ये बन गया और आपका तीसरा ये बन गया। आपसे पूछा जाता है निम्न में से किस प्रकार की आपके flame में तीन जोन होते हैं, या फिर आपसे पूछ लिया जाता है कार्बोराइजिंग flame में कितने जोन आपके होते हैं, एक दो तीन चार, इस प्रकार से क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है। तो यहां से देखेंगे दोस्तों तो इसमें आपके कितने जोन होंगे दोस्तों, आपके इसमें जो जोन होते हैं ये वो वाला जोन नहीं है कि भाई आप फ्री फायर खेल रहे हो और आज जोन आ गया भाग, ये वो वाला जोन नहीं है, है ना। तो ये इसमें आपके दोस्तों क्षेत्र की बात हो रही है। यहाँ पर आपके कितने जोन हैं आपके, तीन। भाई पहला तो ये बना, ये दूसरा आपके कार्बोराइजिंग, इसमें एसिटिलीन गैस के कारण बनता है क्योंकि ज्यादा है एसिटिलीन गैस, इसके कारण एक और बन जाता है। इसमें आपके दो होते हैं, एक आपका ये और एक आपका ये। तो इसमें आपके जोन कितने होंगे दोस्तों आपके दो। तीन क्षेत्र केवल किसमें बने आपके, कार्बोराइजिंग flame में बने दोस्तों। किसमें बने आपके, कार्बोराइजिंग flame में आपके बन गए। अब देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगला क्वेश्चन और क्या बन सकता है आपका यहाँ से। देखो अपन तीनों चीजों में अगर हम कंपेयर कर रहे हैं ना यहाँ, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी आपको, सारी चीज़ें इनके पैरेलली आपके कवर हो जाएंगी, है ना, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। चलिए अब देखिए दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन। अब बात आती है दोस्तों, हमने सारी चीजें देखी, अब इनके कलर भी आपसे पूछ लेता है कभी कभी, है ना। तो देखिए फेदर जो होता है वो तो व्हाइट कलर का ही होगा। इसमें अगर मैं इसकी बात करूं, देखिए यहाँ अगर हम बात करते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, तो देखिए इसकी जो होती है ये कलर तो आपका व्हाइट होगा, एसिटिलीन फेदर तो कहीं हो उसका कलर व्हाइट होगा। यहाँ पर इसका कलर कैसा होता है दोस्तों, ब्लू होता है। कैसा होता है आपका, ब्लू, नीला कलर होता है, ठीक है, दूसरे जोन का। तीसरा जो होता है वो आपका कैसा होता है, थोड़ा सा आपके नारंगी कलर का होता है, ठीक है। यहाँ पर कलर कैसा होता है आपका, लाल होता है। और यहाँ पर इस flame का कलर कैसा होगा दोस्तों आपका, पीला होगा। तो तीनों के कलर भी आपके क्या हो जाते हैं दोस्तों, आपके अलग अलग हो जाते हैं। लेकिन अगर हम बात करें एसिटिलीन फेदर, जो कि आपके आपको कुछ दूरी पर आग निकलते हुए दिखाई देती है ना, वो आपके क्या कहलाता है दोस्तों, आपका एसिटिलीन फेदर आपका कहलाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपका क्या होगा, देखिए अगला क्वेश्चन क्या बनेगा। अब बात आ जाती है कि इन flame का आपका प्रयोग कहाँ किया जाता है। तो देखिए दोस्तों, हमें पता है सभी धातुओं को जॉइंट करने के लिए अधिकतर हम किसका प्रयोग कर सकते हैं आपका, भाई उदासीन ज्वाला का आपका प्रयोग किया जा सकता है, है ना। उदासीन ज्वाला का ही तो प्रयोग करेंगे क्योंकि इसके द्वारा सभी प्रकार की धातुओं को वेल्ड किया जा सकता है। लेकिन थोड़ी बहुत इसमें कुछ धातुओं को जोड़ने में आपके कठिनाई आती है, तभी तो ये नई flame का हमने निर्माण किया था, है ना। फिर भी दोस्तों यहाँ देख लेते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, यहाँ से आपका क्या बनेगा। मैं इसको छोटा कर देता हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, बनाने के लिए। चलिए देखिए दोस्तों, जिससे ये अपना आ, आ जाएगा इसमें, और जो बची हुई चीजें एक साथ अपन क्या कर लेंगे दोस्तों, आपका कवर कर लेंगे, ठीक है। चलिए तो तीनों flame ले ली हमने दोस्तों आपके। अगला देखिए, अब इनके उपयोग की बात करता हूं। तो देखिए आपके उपयोग के लिए आपको ज्यादातर यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है, है ना, तो आपको ध्यान रखना है। इसका उपयोग कहाँ करेंगे दोस्तों आपका, आपके चाहे तो लौह धातु हो चाहे अलौह धातु हो, दोनों प्रकार की धातुओं को इसके द्वारा वेल्ड किया जाता है। पहला क्वेश्चन तो आपको ये ध्यान रखना है। देखिए जैसे इसकी बात करूं तो इसका प्रयोग अलौह धातुओं के लिए किया जाता है स्पेशल। इसका प्रयोग आपका कहाँ करते हैं दोस्तों, आपका अलौह धातुओं के लिए। और स्पेशली अलौह धातुओं में कौन कौन सी होती हैं दोस्तों आपके, तांबा, तांबा, पीतल व इनकी मिश्र धातुएं। तांबा, पीतल व इनकी क्या होंगी दोस्तों आपके, मिश्र धातु, ठीक है। तांबा, पीतल व इनकी मिश्र धातुओं को अगर हमें वेल्ड करना है तो बहुत अच्छे तरीके से आपके वेल्ड कर सकती है। कौन सी आपके ऑक्सीडाइजिंग जो होती है वो आपके सबसे अच्छे तरीके से इसको क्या कर सकती है दोस्तों, आपके वेल्ड कर सकती है, है ना। चलिए अब देखो दोस्तों, इसमें अगर हम उपयोग की बात करें तो इसका जो प्रयोग किया जा सकता है वो तो लोहा अलौह दोनों प्रकार की धातु इनको भी जोड़ सकता है, तांबा पीतल को भी इसके द्वारा जोड़ा जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं। बट लेकिन अच्छे प्रकार से कौन जोड़ेगी आपकी, अच्छे प्रकार से दोस्तों आपके कौन जोड़ती है, देखिए अच्छे प्रकार से कौन जोड़ेगा दोस्तों आपका, अच्छे प्रकार से जोड़ती है आपके कौन, तांबा पीतल को आपका ऑक्सीडाइजिंग flame के द्वारा आपका जोड़ा जाता है, ठीक है। अब बात देखिए दोस्तों यहाँ पर उपयोग की अगर हम बात करें तो इसका प्रयोग अपन उसका तो अलौह धातुओं के लिए कर रहे हैं, और इसका जो प्रयोग किया जाता है दोस्तों, इसका प्रयोग अपन लौह व अलौह दोनों प्रकार की धातुओं के लिए, लौह व अलौह धातुओं को अगर हमें आपका क्या करना है दोस्तों, आपका वेल्ड करना है, ठीक है, लौह व अलौह धातुओं को यदि हमें आपका वेल्ड करना है तो हम किसका प्रयोग करते हैं दोस्तों आपका, इसी का। जैसे आपने देखा होगा कास्ट आयरन के जितने भी पार्ट हैं या फिर आपके स्टील से बने जितने भी पार्ट हैं, सबको वेल्ड करने के लिए अपन इसका प्रयोग करते हैं। लेकिन स्टील में भी अलग अलग क्वालिटी हो जाती है। यहाँ थोड़ा सा समझने वाली बात है दोस्तों, इसका प्रयोग जैसे कि मैं आपको बताऊं दोस्तों, आपके कास्ट आयरन को इसके द्वारा वेल्ड किया जा सकता है। नंबर दो पर आपके माइल्ड स्टील को भी वेल्ड किया जा सकता है, ठीक है। आपके इसके द्वारा आपके तांबा, ठीक है, जो कॉपर होता है इसको भी आपका वेल्ड किया जा सकता है। चौथा अगर हमारे पास में यहाँ पर अपना ब्रास है मतलब पीतल है, इसको भी वेल्ड किया जा सकता है, और आपके एल्यूमिनियम को भी आपका वेल्ड किया जा सकता है। लगभग इसके द्वारा तो हम सभी प्रकार की धातुओं को वेल्ड कर लेते हैं। एल्यूमिनियम को भी आपका क्या किया जा सकता है दोस्तों, आपका वेल्ड किया जा सकता है। अब देखिए मैंने आपको बताया था कि आपके कुछ कठोर धातुएं भी होती हैं भाई, कुछ क्या होती हैं अपने पास में, कठोर धातु होती है। और आपने ज्यादातर देखा होगा अपन सरफेस हार्डनिंग वगैरह करते हैं या नहीं करते भाई, सरफेस हार्डनिंग का भी तो प्रोसेस यूज में लिया जाता है। देखिए इसको समझते हैं, यहाँ से काफी बार मैंने एग्जाम में आपका क्वेश्चन देखा है दोस्तों, तो इसको थोड़ा सा आपको समझने की जरूरत है इस वाले पोर्शन को, ठीक है। यहाँ से अगर मैं बात करूं तो देखिए आपके इसमें क्या होगा दोस्तों, आपका कार्बोराइजिंग flame की अगर हम बात करें तो देखिए इसका प्रयोग हम करते हैं कठोर सतहों के लिए। जो आपके ज्यादा कठोर सतह होती है या कठोर पदार्थ होते हैं उनको वेल्ड किया जाता है, है ना। देखिए मैं इसको थोड़ा सा आगे ले लेता हूं, ठीक है। देखिए कार्बोराइजिंग जो flame का यूज किया जाता है, कार्बोराइजिंग flame का जो हम यूज करते हैं दोस्तों, तो इसका प्रयोग कहाँ करते हैं अपन। देखिए सबसे पहली बात तो हमारे पास में ये पता होनी चाहिए आपके कठोर सतहों को, ठीक है, या कठोर धातुओं को आपको वेल्ड करना होता है ना, कठोर धातुओं को वेल्ड करने के लिए। अब देखिए कठोर धातु आपके कौन कौन सी हो सकती है दोस्तों, आपने देखा होगा जैसे मैंने स्टील में बताया कि आपको माइल्ड स्टील वेल्ड करनी है, तो अपन किसका प्रयोग कर रहे थे आपका, न्यूट्रल flame का, उदासीन ज्वाला का आपका प्रयोग किया जा रहा था। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों हमारे पास में हाई कार्बन स्टील भी हो सकता है, जिसे हम क्या बोलते हैं आपका उच्च कार्बन इस्पात। इसको क्या कहा जाता है दोस्तों आपका उच्च कार्बन इस्पात कहा जाता है। अर्थात एक हमारे पास में एच एस एस भी हो सकती है, इसे आपके उच्च चाल इस्पात बोला जाता है, क्योंकि इनका तो आपको यूज पड़ता है भाई। कटिंग टूल बनाने में आप यूज लेते हो या नहीं लेते हो हाई कार्बन स्टील या हाई स्पीड स्टील को, तो उच्च चाल इस्पात को भी अपन इसके द्वारा जोड़ सकते हैं। एक अपने पास में क्या होगा दोस्तों आपके मीडियम कार्बन स्टील होता है, जिसे एम सी एस के नाम से जानते हैं, ठीक है, इसको अपन मध्यम कार्बन इस्पात बोल देते हैं। इसको आपका क्या कह दिया जाता है दोस्तों, मध्यम कार्बन इस्पात आपका कह दिया जाता है, ठीक है। चलिए एक अपने पास में क्या होगा दोस्तों, इनके भी अलावा आपने देखा होगा ज्यादातर जो पार्ट हैं उनको हम क्या कर रहे थे, उनकी सतहों को आपका कठोरीकृत किया जाता था। भाई उनकी सतहों को अपन क्या कर देते थे आपका कठोरीकृत आपका कर दिया जाता था, मतलब हार्डनिंग और टेम्परिंग करते थे ना अपन, हार्ड एंड टेम्पर करके। आपने जब प्रोसेस पढ़े होंगे जितने भी टूल्स होते हैं उनके पॉइंट वगैरह होते हैं उनको हार्ड एंड टेम्पर करके बनाया जाता है। नहीं, यहाँ से अगर हम देखते हैं तो हार्ड क्या होता है, हार्ड का मतलब कठोरीकरण और टेम्पर का मतलब होता है पाइनीकरण, क्योंकि हमें पता है जब हम किसी चीज को आपका कठोर करते हैं, ठीक है दोस्तों, जब हम किसी चीज को आपका क्या करते हैं कठोर किया जाता है तो वो कड़क हो जाती है, और कड़क होगी तो वो घिसेगी नहीं, लेकिन टूटेगी बहुत जल्दी। जैसे शीशा है बहुत कड़क है, आपका मोबाइल है, मोबाइल आपका शीशे का है वो कवर होता है, आप तुरंत उस पर टेम्पर चढ़वाते हो या नहीं चढ़वाते हो, मतलब उसकी थोड़ी बहुत भंगुरता को कम किया जाता है। आप ऐसा तो है नहीं कि पूरा ही कर दोगे उसे, पर लेकिन कुछ हद तक उसको टूटने से बचाया जा सकता है, गिर गया तो बच ही जाएगा, फूटेगा नहीं। ऐसे ही हमारे जो टूल है, जैसे आप फाइल, हेक्सा, चीजल वगैरह इनको बनाते हो तो आप हार्ड एंड टेम्पर करके बनाते हो, अब इतने कठोर हो जाते हैं अगर हल्का सा गिर गया ना ऊपर से तो ये टूट जाएगा। तो इसको अपन कम करने के लिए अपन क्या करते हैं आपका उस पर तुरंत टेम्पर किया जाता है, ठीक है। तो ये कठोर की गई जो सतह होती है ना, उनको अगर आपको क्या करना है, वेल्ड करना है, मतलब ये भी क्वेश्चन पूछा है आपके, हार्ड की गई सतहों को, हार्ड की गई सतहों को वेल्ड करने के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे दोस्तों आपका, वेल्ड करने के लिए हमारे पास में दोस्तों होगी आपकी कौन सी, कार्बोराइजिंग flame, ठीक है, करने के लिए किया जाता है। तो देखिए यहाँ से चार पांच क्वेश्चन आपके बन गए जो मैंने आपके यूज में आपको बताए हैं, है ना। तो देखिए दोस्तों आपके यूज में जो मैंने बताए थे वो आपके कंप्लीट हो चुके हैं। अब देखिए दोस्तों आपका यहाँ से क्वेश्चन क्या है, हमने सारी चीजें आपके यहाँ से कवर की हैं।
देखिए आपके ऑक्सी एसिटिलीन ज्वाला थी, एक हमारे पास में कार्बोराइजिंग और एक आपके ऑक्सीजन। सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलता है दोस्तों वो आपका यहाँ से मिलता है कि भाई कास्ट आयरन को आपको वेल्ड करना है तब हम किसका प्रयोग करते हैं, माइल्ड स्टील को वेल्ड करना है तो हम किसका प्रयोग करते हैं। लेकिन देखिए दोस्तों एक हमारे पास में होता है पिटवा लोहा, ठीक है। अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है, यहाँ पर आपसे कि भाई आपके पिटवा लोहा को, क्वेश्चन देखिए दोस्तों आपका, सबको आंसर देना है इसका, पिटवा लोहा को वेल्ड करने के लिए निम्न में से निम्न में से कौन सी वेल्डिंग यूज में ली जाती है, कौन सी वेल्डिंग प्रक्रिया यूज में ली जाती है। सभी आंसर देंगे दोस्तों इसका, प्रक्रिया प्रयोग में लाई जाती है। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर दें। ऑप्शन मैं आपके सामने रख रहा हूं दोस्तों, आपके ऑप्शन क्या होंगे। देखिए पहला जो है दोस्तों वो आपका दे रखा है आपका द प्रेशर वेल्डर, या फिर हम इसको बोल देंगे आपका फ्यूजन वेल्डिंग दे रखा है पहला ऑप्शन, ठीक है। दूसरा आपका दे रखा है नॉन फ्यूजन दे रखा है, नॉन फ्यूजन। तीसरा आपका दे रखा है दोस्तों आपके फोर्ज वेल्डिंग, तीसरा कौन सा दे रखा है दोस्तों आपका फोर्ज वेल्डिंग। और चौथा दे रखा है दोस्तों आपका कौन सा, चौथा दे रखा है आपके लेजर वेल्डिंग। इस प्रकार से हमारे पास में चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं और आपको चूज करना है कि हमारे पास में दो पिटवा लोहा के, एक पिटवा लोहा रॉट आयरन का ये बना हुआ है और एक टुकड़ा हमारे पास में रॉट आयरन का ये है। और दोस्तों अगर इन दोनों को मुझे आपका वेल्ड करना है तो मैं इनमें से किस प्रकार की वेल्डिंग प्रक्रिया आपके यूज में लूंगा। सभी लोग आपके आंसर दें दोस्तों, आपका क्या जवाब होगा इसका, जवाब दें मेरे प्यारे विद्यार्थियों, क्या आंसर होगा आपका इसका। ठीक है, देखिए रॉट आयरन या फिर आपका दोनों टुकड़े हैं तो इनको कौन सी वेल्डिंग। अब मैंने आपका ये तो उदाहरण कहीं लिखाया नहीं कि भाई रॉट आयरन को अपन किससे वेल्ड करते हैं, लेकिन रॉट आयरन में जो वेल्ड करने की प्रक्रिया होती है वो दोस्तों किस प्रकार से होती है वो अपन देख लेते हैं। देखिए अगर हमारे पास में फोर्ज वेल्डिंग, इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, फोर्ज वेल्डिंग के द्वारा इसको आपका वेल्ड किया जाता है। देखिए कैसे, क्योंकि ये आपका वैसे ही नरम होता है दोस्तों, क्योंकि आपका पिटवा लोहा है मतलब इसको पीटा जाता है। तो अपन क्या करते हैं, इन दोनों टुकड़ों को, मतलब आपके यहां से अगर मैं बात करूं तो आपके पिटवा लोहा के दो टुकड़ों को, इन दोनों टुकड़ों को क्या करेंगे दोस्तों, फोर्ज वेल्डिंग। फोर्ज वेल्डिंग होती क्या है आपकी, मैं आपको बताता हूं कि आपके फोर्ज वेल्डिंग अपन किस प्रकार से करते हैं, है ना। ये नरम धातुओं पर ही किया जाएगा। तो देखिए दोस्तों किस प्रकार से करेंगे अपन। पिटवा लोहा को अपन क्या कर रहे हैं दोस्तों, आपका पिटवा लोहा के दो टुकड़ों को पिटवा लोहा के दो टुकड़ों को अपन क्या करते हैं दोस्तों आपका टुकड़ों को 900 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर आपका क्या किया जाता है दोस्तों आपका ताप पर गर्म किया जाता है, ठीक है। अब गर्म किया आपने, कोई दिक्कत नहीं, तो इनके अणुओं में विस्तार हो गया होगा, ठीक है। अब गर्म करके क्या करते हैं दोस्तों, इसको आपके हैमर के द्वारा अपन क्या करते हैं आपका पीटते हैं, ठीक है। और जब हैमर के द्वारा इसको पीटेंगे तो ये एक दूसरे के साथ में आपके क्या हो जाते हैं, वेल्ड हो जाते हैं। फोर्ज का मतलब होता है गर्म करके पीटना, और उसी को ही हमने जब आपस में जुड़ गए पार्ट तो इसी को हमने फोर्ज वेल्डिंग बोल दिया, ठीक है दोस्तों। फ्रिक्शन वेल्डिंग भी होती है, ऐसी बात नहीं, ये थोड़े से महंगे प्रोसेस है आपके। फ्रिक्शन वेल्डिंग क्या होती है, देखिए फ्रिक्शन वेल्डिंग की अगर मैं बात करूं तो आपके इधर भी आपका घूमने वाला पार्ट होगा, इसको स्पेंडल पर बांध दिया, इधर से जिस पार्ट को जोड़ना है वो भी हमने इस प्रकार से ले लिया। ये पार्ट आपका बहुत तेजी से घूम रहा है, ये भी घूम रहा है। अब इन दोनों को आपका जब आपस में मिलाएंगे ना घूमते घूमते तो इतना घर्षण हो जाता है, इनमें गर्मी पैदा हो जाती है, लाल हो जाते हैं और वहां पर आपके एक दूसरे के साथ में वेल्ड हो जाते हैं। ये आपके कौन सी होती है, आपके फ्रिक्शन वेल्डिंग होती है। ये ज्यादातर आपके गोल जो बेलनाकार पार्ट होते हैं उनको जोड़ने के लिए अपन ज्यादातर यूज में लेते हैं। तो दोस्तों ये तो समझ में आई होगी कि आपके पिटवा लोहा के दो टुकड़ों को 900 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर आपका क्या किया जाता है, गर्म किया जाता है, ठीक है। और इनको क्या करते हैं अपन, और इनको एक दूसरे के ऊपर रखकर, एक दूसरे के ऊपर रखकर हम क्या करते हैं दोस्तों आपका रखकर पीटा जाता है, ठीक है। तो आपस में क्या हो जाते हैं दोस्तों आपके वे, तो आपस में वेल्ड हो जाते हैं। और इसी वेल्डिंग को अपन क्या कहते हैं दोस्तों आपके वेल्ड हो जाते हैं, इसे ही हम बोलते हैं आपका फोर्ज वेल्डिंग। क्या कहा जाएगा दोस्तों आपका फोर्ज वेल्डिंग आपका कहा जाता है, ठीक है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। आज का टॉपिक समझ में आया आपके, है ना। तो देखिए, और टाइम से लाइव हो जाए करें दोस्तों, है ना। आपको पता है कि छः बजे क्लास अपनी स्टार्ट हो जाती है, तो आप भी आपके टाइम से आ जाया करो। अब तो क्लास रेगुलर ही चल रही है, बीच में कोई दो तीन दिन आपका स्टॉप हुआ था नहीं, बाकी तो आपके वेल्डिंग का प्रोसेस आपका पूरा चल ही रहा है, है ना। कल अपन नेक्स्ट सेशन में भी बात करेंगे आपके gas welding तो हमने खत्म कर लिया, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग तो इतनी देर रखी है, और इससे बाहर तो मेरे हिसाब से क्वेश्चन अभी तक तो पूछा नहीं है, और अब पूछ ले तो मुझे पता नहीं है, बाकी का तो मैंने पूरा पढ़ा दिया आपको, है ना। तो आप इन चीज़ों को बिल्कुल शॉर्ट पढ़ाया है ना। आपको एक पॉइंट अगर मैंने लिखा है तो वो आपका एक क्वेश्चन का निर्माण करता है। आप ये मत समझो कि सब थ्योरी पढ़ा दी, नहीं, आपके एक क्वेश्चन, आपके एक पॉइंट आपका एक क्वेश्चन को डिनोट कर रहा है। अगर एक पॉइंट भी लिखा है ना तो वो अपने आप में इंपॉर्टेंट है, ये समझ लेना किसी ना किसी आपके क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है दोस्तों। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ तक आपकी चीजें समझ में आई होंगी।
है ना। तो देखिए दोस्तों इसमें क्या होगा आपका, ये आपके जो चल रहा है आपका टॉपिक कास्ट आयरन और आपके क्या होगा माइल्ड स्टील, कॉपर और ब्रास, इनको आपका वेल्ड करने के लिए अपन किसका प्रयोग कर रहे हैं दोस्तों, आपका उदासीन ज्वाला। यहाँ पर आपको मैंने बता दिया हार्ड की गई जो सरफेस होती है उनको आपका वेल्ड करेगा, या फिर आपने क्या है कठोर धातु है जैसे आपके हाई कार्बन स्टील है, आपके हाई स्पीड स्टील है, है ना, या फिर हमारे पास में मीडियम कार्बन स्टील है, इसके द्वारा तो केवल माइल्ड स्टील को ही अपन वेल्ड करते हैं, ठीक है। और इसके द्वारा अपन कठोर धातुओं को आपका क्या किया जाता है दोस्तों, आपका वेल्ड किया जाता है, ठीक है। तो चलिए यहां से अगर हम बात करें दोस्तों आपके अगले पॉइंट की तरफ, तो अगला पॉइंट क्या होगा आपका, अगला पॉइंट है दोस्तों आपके रासायनिक वेल्डिंग। अब बहुत ज्यादा मोटी प्लेटें आ गई है ना, तो अब gas welding काम नहीं करेगी, तो उसके लिए फिर अपन को क्या करना पड़ेगा, आपका रासायनिक मिश्रण बनाना पड़ेगा और रासायनिक मिश्रण के द्वारा जोड़ेंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट पार्ट में अपन पढ़ेंगे आपके कौन सी, थर्मिट वेल्डिंग। कौन सी वेल्डिंग पढ़ेंगे दोस्तों आपका, थर्मिट वेल्डिंग। मेरे हिसाब से तो gas welding के हमने लगभग दो क्लास हुई है आपकी, दोनों क्लासों में आपके सारे क्वेश्चन आपके कवर कर लिए हैं, है ना। और कल दोस्तों जिन लोगों को आपको क्या पढ़ना है, जिनको आपको थर्मिट वेल्डिंग के बारे में जानना है, तो बने रहिए श्रीराम टेक्निकल के साथ, है ना। टाइम से ज़रूर आया करें और वीडियो को शेयर भी करें, जिससे और भी आपके कनेक्टिविटी बनेगी, तो स्टूडेंट ज़्यादा रहेंगे तो और भी मज़ा आएगा। जितना ज़्यादा ट्रैफिक होगा पढ़ाने का मज़ा उतना ज़्यादा आता है, ठीक है। अब हम आप लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं तो थोड़ी बहुत मेहनत आप भी किया करो दोस्तों। तो चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अभी के लिए नमस्कार, राम राम, शुभ रात्रि। कल फिर मिलते हैं आपके शाम छः बजे बलबीर चौधरी के साथ। आप लोग भी तैयार रहें। और आप लोगों का भी आपने देखा है बीआरसी का भी आपका एग्जाम का रिजल्ट आउट हो चुका है, है ना। बीआरसी का एग्जाम रिजल्ट आपका आउट हो गया है, सबको मिल ही गया होगा। जो लोग आपके पास हो गए तो उनके प्रैक्टिकल की भी व्यवस्था हमने हमारी संस्थान में कर दी है। तो जो भी विद्यार्थी आपके पास हुए हैं वो आपके श्रीराम टेक्निकल से आप कांटेक्ट कर सकते हो। मोबाइल नंबर आपको लाल पट्टी पर नीचे दिख रहे होंगे, है ना। तो आपको किसी प्रकार की उसमें जानकारी चाहिए तो आप कांटेक्ट कर सकते हो। और 16 तारीख से उसका ट्रेड टेस्ट का आपका प्रैक्टिकल वाला वो बैच चालू हो, हो जाएगा, तो आप भी उसमें आप ज्वाइन हो सकते हो, है ना। तो सीमित सीट है, क्योंकि लैब भी इतनी बड़ी नहीं है कि भाई एक ही लैब में सारे विद्यार्थियों को कराया जा सके। ये हमने तीन लैब का भी इंतजाम किया है, तो उसके हिसाब से बच्चे आपके एडमिशन लेने पड़ेंगे, क्योंकि ज़्यादा को तो अपन नहीं करवा पाएंगे, है ना। तो जो भी विद्यार्थी इसके लिए आपके तैयार हैं वो पहले ही एडमिशन ले लें दोस्तों, ठीक है। ठीक है दोस्तों, नमस्कार, धन्यवाद।